चलिए साथियों, बात करते हैं रोजगारी तथा बेरोजगारी के बारे में, ठीक है। तो Employment एंड Underemployment के बारे में, तो इसको क्लियर करते हैं, एक एक टॉपिक समझते हैं। तो शुरुआत वहीं से करूंगा, हमेशा वाली स्टाइल से, कि ये रोजगार होता क्या है, क्या होता है ये रोजगार या रोजगारी या Employment होता क्या है, आइए समझते हैं। तो कोई भी व्यक्ति अपने जीवन काल में जिस क्षेत्र में काम करता है उसको उसकी आजीविका कहते हैं। फिर से बता दूं क्योंकि भाई साहब आपको पता होगा काम किस लिए किया जाता है, आजीविका के लिए, ठीक है। तो अब इस आजीविका को आप जो भी कहना चाहें कह सकते हैं, चाहे तो आप उसको जीविकोपार्जन कह सकते हैं, रोजी रोटी कह सकते हैं, रोजगार कह सकते हैं, जीवन जीने का साधन कह सकते हैं, पेशा कह सकते हैं, या फिर जो आपको अच्छा लगे आप कह सकते हैं। बस होता क्या है, वो व्यक्ति अपने जीवन काल में किसी भी क्षेत्र में कहीं पर भी वो काम कर सकता है, उसको उसकी आजीविका कहा जाता है, ठीक है। तो आपको क्या समझ में आया कि रोजगार का मतलब होता है किसी दूसरे की मजदूरी या फिर वेतन के बदले में क्या करना, काम करना, ठीक है। मैं फिर से बता दूं, किसके बदले में, वेतन के बदले में या मजदूरी के बदले में क्या करता है कोई व्यक्ति जब काम करता है तो उसको कहते हैं रोजगार कहते हैं। अब भाई साहब रोजगार कहते हैं कि भाई साहब मैं तो समोसे बेचता हूं तो मुझे तो किसी के लिए काम नहीं करना पड़ता है, तो इसको हम स्वयं के लिए काम करना बोलते हैं। इसको हम यहाँ पर समोसा बेचा है तो इसका मतलब है कि हम स्वयं अपने आप को इस यहाँ पर नियुक्त करते हैं, फिर भी ये रोजगार ही कहलाएगा। तो आइए समझते हैं, रोजगार को हम तीन भागों में बांट सकते हैं। सबसे पहला जो है वो है स्वरोजगार व्यक्ति या Self Employed, ठीक है। तो यदि कोई व्यक्ति किसी की किसी भी तरह का क्या करता है, आर्थिक क्रिया करता है और उसका प्रबंधन वह क्या करता है, खुद ही या फिर स्वयं करता है, तो उसको स्वरोजगार कह देते हैं। क्योंकि सवेतन रोजगार या फिर नौकरी में किसी व्यक्ति, नौकरी में व्यक्ति क्या करता है, कर्मचारी होता है, वहीं स्वरोजगार में क्या होता है, वह खुद ही नियुक्ता होता है। तो मैं फिर से बता दूं, मैंने क्या बताया, सवेतन रोजगार या फिर सवेतन नौकरी में क्या होता है, जो व्यक्ति होता है वह कर्मचारी होता है। इसका मतलब है उसको नियुक्त कोई और करता है। जब किसी और को नियुक्त किया जाता है तो वो क्या कहलाता बन जाता है, कर्मचारी बन जाता है। लेकिन यहाँ खुद या स्वरोजगार की अगर बात की जाए तो स्वरोजगार में क्या होता है, वह अपने आप को खुद नियुक्त करता है। इसको मतलब क्या हो गया, वह खुद ही नियोक्ता बन जाता है। लेकिन कभी कोई दूसरा नियुक्त करता है तो वो क्या हो जाएगा, कर्मचारी बन जाएगा, ठीक है। तो मैं फिर से बता दूं, स्वरोजगार या Self Employed, ठीक है। तो यदि कोई व्यक्ति किसी भी तरह की आर्थिक क्रिया करता है और उसका प्रबंधन वह स्वयं को ही करता है तो उसको स्वरोजगार कहते हैं, क्योंकि सवेतन रोजगार या फिर नौकरी में व्यक्ति कर्मचारी होता है, जबकि स्वरोजगार में वह खुद ही नियोक्ता होता है। जैसे कि आपका मान लीजिए मैं किसी फूल बेचता हूँ, या फिर मान लीजिए मैं सब्जी बेचता हूँ, या मान लीजिए मैं फल बेचता हूँ, या फिर मान लीजिए मैं फेरी लगाकर कुछ बेचता हूँ, या फिर मान लीजिए मैं गोलगप्पे बेचता हूँ, तो यहाँ पर ये जो एक तरह का रोजगार ही है, और रोजगार तो है, साथ ही क्या करता है वहाँ पर नियुक्त नियोक्ता कौन हूँ, मैं अपने आप को स्वयं नियुक्त करता हूँ, मुझे कोई दूसरा व्यक्ति नहीं कर रहा है। यानी समोसे बेचने के मुझसे कोई दूसरा तो व्यक्ति कह नहीं रहा है, मैं किसी और के लिए तो समोसे बेच नहीं रहा हूँ।
अब किसी समोसे की दुकान पर काम करता हूं तो वो चीज़ अलग है, लेकिन मैं खुद समोसे बेचता हूं, स्वयं खुद मान लीजिए गोलगप्पे बेच रहा हूं, तो यहाँ पर नियोक्ता कौन है, खुद है। तो यहाँ पर आपको दिख जाएगा, जैसे फूल बेचने वाली ये जो आंटी जी है यहाँ पर दिख जाएंगी आपको, यहाँ पर दिख जाएंगी ये फल बेचने वाला, ठीक है। चलिए यहाँ पर आपको ये दिख जाएगा, ये दुकान वाला भी दिख जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, दूसरा देखते हैं आकस्मिक मजदूरी रोजगार या Casual Wage लेबर। तो इस तरह का रोजगार निर्माण क्षेत्र में देखने को मिलता है। इसके तहत कोई भी व्यक्ति कुछ समय के लिए रोजगार में आता है, उसके बाद फिर वह क्या हो जाता है, उस रोजगार से फिर वह वापस आ जाता है। तो Casual Wage लेबर के बारे में बात करें तो ये निर्माण में कैसे होता है, जैसे मान लीजिए कोई मकान बन रहा है या फिर कहीं पर भी खुदाई हो रही है या फिर कहीं कुछ और हो रहा है, तो इस तरह का जो निर्माण वाला क्षेत्र है तो उसमें क्या होते हैं, कुछ लोगों की जब जरूरत पड़ती है तो हम क्या करते हैं, उनको बनाते हैं। निर्माण का मतलब है, निर्माण का मतलब है कि मान लीजिए मान लीजिए ये माचिस का क्या हो रहा है, निर्माण होता है। माचिस का जब तक निर्माण हो रहा है तभी तक तो हमें किसी व्यक्ति की जरूरत पड़ेगी। जब माचिस का निर्माण खत्म तो काम खत्म, यानी कि काम खत्म तो आदमी खत्म, यानी कि वहां पर उसका रोजगार खत्म, इस तरह से होता है। जैसे मान लीजिए कोई मैंने रोड बन रही है, रोड बन रही है तो दो चार लोगों की लेबर की जरूरत पड़ी तो हमने क्या कर दिया, उनको लेबर को बुलाया और बाद में वहां पर कर दिया। फिर मान लीजिए मेरा छत टूटा हुआ है और मम्मी ने कहा कि बेटा इसमें तो पानी टपकता है, ऐसा करना कल जाना मार्केट में और जाकर वहाँ क्या करना कि जाना और लेबर ले आना। ठीक है, मैं गया मार्केट में पहुंचा, चौराहे वगैरह आप लोगों ने देखे हो जहाँ से लेबर वगैरह लाई जाती है। हर शहर में ये होता है, कहीं भी कोई भी इलाका हो सकता है जहाँ पर क्या मिलते हो, लेबर मिलती हो। वहाँ खड़े हो जाते हैं बेचारे गरीब लोग जो होते हैं, जो काम के लिए तलाश में होते हैं, वहाँ पर जाके खड़े हो जाते हैं। उनको क्या देखा जाता है कि भाई साहब, किसी व्यक्ति को पूछा था भाई साहब आप चलेंगे, क्या काम है, कैसे से वो छत की क्या करनी है, वो सही होनी है, ठीक है, एक व्यक्ति की और चाहिए तो उसको देख लेना। तो क्या था कि दो तीन दिन क्या था कि छत में काम हुआ और छत में क्या होने के बाद क्या था, वो काम खत्म हो गया। या फिर मान लीजिए मेरा मकान बनना है, नया मकान बनना है, तो मुझको लेबर की ज़रूरत है, तो मान लीजिए जो मिस्त्री वगैरह आता है, जो भी होता है बनाने वाला, वो आता है, उसके साथ क्या होता है, एक दो एक्स्ट्रा लेबर की ज़रूरत है, तो हम क्या करेंगे, बाजार में जाएंगे और बाजार में जो लेबर होगा उसको लेकर आएंगे और उससे हम मोलभाव करेंगे, जो भी सेट बैठ जाएगा उसके बाद हम उसको अपने घर पर ले आएंगे। घर पर मतलब दावत नहीं करानी है, उसको काम करने के लिए आएंगे। जब तक मकान बन रहा है तब तक वो क्या होगा, वहाँ पर रोजगार में लगा हुआ होगा। जब उसका वो मकान बन जाएगा, यानी मेरा मकान बन जाएगा, तो उस व्यक्ति की हमें जरूरत नहीं होगी। अब वो बेचारा क्या हो जाएगा, बेरोजगार हो जाएगा, बेरोजगार हो जाएगा, फिर वो उसी चौराहे पर पहुंचेगा, वहां पर क्या होगा, फिर से खड़ा हो जाएगा कि कोई व्यक्ति आए और मुझे ले जाए और मुझसे काम करवाए और उसके बदले में हमें पैसे दे। इस तरह की चीज़ें हो जाती हैं। नेक्स्ट देखते हैं, तीसरा प्रकार देखते हैं रोजगार में, नियमित मजदूरी रोजगार, रेगुलर सैलरी। इस तरह के रोजगार के तहत रोज के हिसाब से क्या मिलती है, मजदूरी हमको प्राप्त होती है। तो इस तरह के जो मजदूर होते हैं वो क्या देते हैं, नियमित मजदूरी रोजगार। इसके बारे में हम क्लियर और डिटेल में बात करेंगे आगे चल के। चलिए आगे देखते हैं। अब हम दूसरा तो ये तो देख लिया हमने बेरोजगारी के बारे में। अब हम एक नज़र डालते हैं अल्प रोजगार के बारे में, यानी कि Underemployment, ठीक है। तो यह यह भी एक प्रकार की समस्या है, इसलिए इसके बारे में मैं आपको जानकारी दे रहा हूँ। क्यों समस्या कैसे है कि मान लीजिए एक तो होता है कुपोषण और दूसरा होता है कुपोषण का मतलब होता है कुपोषण, यानी कि बुरा पोषण जब आपको मिलता है तो बुरा पोषण में एक तरीका होता है। बुरा का पोषण का मतलब यह है कि आपको खाना न मिले तो भी कुपोषण की शिकायत हो जाएगी, और आपको खाना ज़्यादा मिल जाए तो भी क्या हो जाएगा, आप कुपोषण के शिकार हो जाएंगे। समझना बात को, यहाँ पर दोनों चीज़ें समझें। कुपोषण का मतलब ये नहीं कि आपको खाना मिल नहीं पा रहा है, कुपोषण का मतलब ये भी होता है आपको खाना मिल तो रहा है लेकिन क्या हो रहा है, ओवरडोज हो रहा है, आपको पता ही नहीं कैसे खाना है। तो कुपोषण मतलब सुपोषण जो होता है, अच्छे तरह से उसको पोषित किया गया हो, कहाँ पर कितना खाना है, कितने टाइम पर क्या करना है, उसके बाद के कौन सी चीज़ खानी है, क्या किस तरह से, ये सारी चीज़ होती है, इसको हम कहते हैं सुपोषण। समझना। इसी तरह से होता है रोजगार, और एक होता है अल्प रोजगार और दूसरा होता है बेरोजगार, यानी कि किसी व्यक्ति को रोजगार तो मिला हुआ है लेकिन उसकी क्षमता के अनुसार उसको क्या नहीं मिल पा रहा है, कार्य या फिर उसको काम या फिर उसकी क्षमता के अनुसार उसकी जो एनर्जी है उसके आधार पर उसको माल नहीं मिल पा रहा है, तो उसके लिए वो क्या हो जाएगा, वो भी एक <coughs> परेशानी हो जाएगी, उसको हम कहेंगे अल्प रोजगार या Underemployment. तो आइए समझते हैं, इसको क्लियर करते हैं। तो यह भी एक प्रकार की समस्या है। तो किसी काम करने वाले श्रमिक को उसकी क्षमता के अनुसार रोजगार नहीं मिलता है तो उसको अल्प रोजगार कहते हैं। जैसे मान लीजिए मैं बहुत ज़्यादा पढ़ा लिखा हूँ और मुझको क्या करवाया जाता है, मुझे चपरासी का काम मिलता है। मैं जाकर क्या करता हूँ, मतलब स्कूल में जाता हूँ, घंटी बजाता हूँ। लेकिन मैं क्या कर चुका हूँ, मैं बहुत ज़्यादा पढ़ा लिखा हूँ, मैं चाहता था कि मैं चपरासी न बनकर क्या बनूँ, कि यहाँ पर एक टीचर बनूँ। अब मान लीजिए मैं टीचर भी बन गया, लेकिन मैं इतना ज़्यादा पढ़ा लिखा हूँ कि छोटे बच्चों को जो के जी वन टू थ्री फोर फाइव वाले हैं उनको न पढ़ाकर मैं इंटर टेन ट्वेल्थ वालों को पढ़ाऊँ। चलिए, तो ये अगर आपको कम मिल रहा है तो आपकी जो, जो आपकी शिक्षा है, जो आपके पास ज्ञान है, जो आपके पास मजदूरी है, उसके जो आपके पास जो भी क्षमता है उसके अनुसार आपको काम नहीं मिल पा रहा है, तो भी आप एक अल्प रोजगार में रहेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर क्षमता का मतलब जो होता है मजदूरी, वो मजदूर की शिक्षा यानी कि वो कितना पढ़ा हुआ है, मजदूर का ज्ञान, या कि मजदूर का मतलब जो होता है काम करना चाहता है उसको मजदूर कह देते हैं, चाहे फिर वो कोई भी हो। इसके बाद ज्ञान या कहें उसका अनुभव या कहें एक्सपीरियंस, उसको क्या करते हैं, बत्ती बनाते हैं और बत्ती बनाकर कहाँ डाल देते हैं, कान में डाल देते हैं। समझ रहे बात को? मैं फिर से बता दूं कि यहाँ पर क्षमता का मतलब होता है कि किसी भी व्यक्ति की, व्यक्ति या कहें मजदूर की उसकी जो शिक्षा है, उसका जो ज्ञान है, उसका जो अनुभव है, उसके आधार पर उसको काम न मिले और इस तरह की जो भी उसकी शिक्षा हो, जो भी अनुभव हो, जो भी चीज़ है, उसकी बत्ती बनाए और कान में डालकर फेंक दें। तो यहाँ पर क्या हो जाता है, उसकी क्षमता का जो जितना जरूरत है उतना उसको कार्य नहीं मिल पा रहा। जब इस तरह की घटना होती है तो उसको कहते हैं अल्प रोजगार। ठीक है, चलिए देखते हैं, आगे बढ़ते हैं। तो इस तरह से अल्प रोजगार भी एक समस्या बन जाती है जिसके तहत किसी व्यक्ति की क्षमता का उपयोग मानक स्तर पर नहीं किया जाता है।